Hi and welcome to this vocabulary session. In this session, we learn some words, their meaning and their use in a sentence. Let's begin. पहला है stroll S T R O double L stroll का मतलब है to walk in leisurely way और फॉर प्लेजर लेजर यानी जब हमें फ्री टाइम होता है तो एकदम फ्री टाइम पे धीरे धीरे चलना, एकदम घूमने फिरने जैसा चलना मतलब बहुत ही ज़ोर ज़ोर से जॉगिंग करने के लिए नहीं मतलब ऐसे ही धीरे धीरे जैसे चल रहे एकदम आराम से या प्लेजर के लिए अच्छा लग रहा है ऐसे चलना धीरे धीरे बातें करते करते तो उसको बोलते हैं स्ट्रोल करना। We went for a stroll after dinner. Dinner के बाद हम एक स्ट्रोल करने गए थे मतलब ऐसे ही हम धीरे धीरे चल रहे थे, घूम फिरने के लिए जो चलते हैं धीरे धीरे उसको बोलते हैं स्ट्रोल करना। Next refute R E F U T E refute का मतलब है टू प्रूव समथिंग रॉन्ग किसी चीज़ को गलत प्रूव करना या इनकरेक्ट रॉन्ग वो सही नहीं है, ये प्रूव करना, ये साबित करना। Raman promised that he will refute her statement statement Raman ने प्रॉमिस किया कि वो उसकी, उस लड़की की जो स्टेटमेंट है, जो उस लड़की ने बोला है, वो रिफ्यूट कर देगा, यानी उसका जो स्टेटमेंट है, उसने जो बोला है, वो गलत प्रूफ कर देगा। किसी भी चीज़ को कोई स्टेटमेंट कोई थ्योरी कोई बात या किसी को भी गलत प्रूफ करना मतलब रिफ्यूट करना। Next pertain P E R T A I N pertain का मतलब है बी अप्रोप्रिएट और रिलेटेड टू किसी बात से रिलेट करना, किसी चीज़ से जुड़ी हुई कोई बात करना या ऐसा कुछ जो मतलब जिस चीज़ से हम बात कर रहे हैं, जिस चीज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं, उस चीज़ से जुड़ी हुई कोई और बात अप्रोप्रिएट मतलब उसी उसी का अप्रोप्रिएट उसी का रिलेशन है, ऐसा कुछ, एकदम उसके साथ कोई रिलेशन नहीं है, ऐसा कोई बात नहीं, उसी से जुड़ा हुआ संपर्क है, उसी के साथ उसका कोई संपर्क है, ऐसा कोई बात। The documents are not pertained to what we are looking for हम जो ढूंढ रहे हैं उसके साथ ये डॉक्यूमेंट्स पर्टेंट नहीं है मतलब उसके अकॉर्डिंग ये डॉक्यूमेंट सही नहीं है मतलब हम जो ढूंढ रहे हैं उसके साथ इन डॉक्यूमेंट्स का कोई लेना देना नहीं है, कोई रिलेशन नहीं है। पर्टेंट का मतलब लेना देना होना, रिलेशन होना, रेलिवेंट होना किसी चीज़ के साथ। Next deluge D E L U G E deluge का मतलब a large quantity arrived at same time और फ्लड। जैसे फ्लड होना मतलब एक साथ बहुत सारी चीज़ें आ जाना जो कि हैंडल ना किया जाए, उसको बोलते मतलब बहुत सारी चीज़ एक ही टाइम पे आ जाना, अराइव करना जो कि कोई हैंडल ना कर पाए। जैसे there was a deluge of complaints they received उन्होंने रिसीव किया था डिल्यूज ऑफ कंप्लेंट्स मतलब बहुत सारा कंप्लेन एक साथ आ गया।
Next, stern, S T E R N, stern का मतलब है be strict, very serious, hard, बहुत ही कठोर होना, बहुत ही स्ट्रिक्ट, मतलब एक बार बोल दिया तो बोल दिया, मतलब एकदम स्ट्रिक्ट, उस बात को बदला नहीं जा सकता, मतलब बहुत ही सीरियस तरीके से, बिल्कुल भी कैजुअली नहीं, एकदम सीरियस होके कठोर कोई बात बोलना, उसको बोलते हैं stern. A stern decision has been made in the meeting regarding the rules and regulations. उन रूल्स एंड रेगुलेशंस मतलब जो भी नियम कानून है उनको लेके एक बहुत ही स्टर्न डिसीजन लिया गया है मीटिंग पे, मतलब एक ऐसा डिसीजन जो बहुत ही सीरियसली लिया गया है, उसको आ, मतलब एकदम मानना पड़ेगा तो पड़ेगा ही, ऐसा कोई डिसीजन जो कि बिल्कुल भी फ्लेक्सिबल नहीं है, उसको बदलेंगे नहीं, एकदम हार्ड, कठोर। Okay, let's do a quick revision. पहला था स्ट्रोल, यानी एकदम धीरे धीरे लेजर वे में फ्री टाइम पे चलना, घूमना फिरना। फिर था रिफ्यूट, जिसका मतलब है किसी चीज़ को, किसी बात को गलत प्रूफ करना। फिर था पर्टेन, किसी चीज़ से रिलेटेड होना, अप्रोप्रिएट होना, उसी से जुड़ी हुई होना। फिर था डिल्यूज, यानी एक ही टाइम पे बहुत सारा अमाउंट, बहुत सारे क्वांटिटी आ जाना जो कि हैंडल ना किया जाए। फिर था स्टर्न, इसका मतलब है बहुत ही गंभीर, बहुत ही कठोर। आज के लिए इन्हीं सारे वर्ड्स थे। अगर आपको सेशन अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और लोगों के साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फॉर मोर सच कंटेंट। और telegram चैनल की लिंक, प्रीवियस Sessions की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Please do care to check out. Thanks for watching.